indiaexpress समाचार चैनल से मैं अनन्या आप सभी का स्वागत करती हूँ। आइए देखते हैं एक नई खबर। माननीय सांसद व माननीय विधायक सदर द्वारा ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट कार्यक्रम का दीप प्रज्वलन कर किया गया शुभारंभ। santkabirnagar, उत्तर प्रदेश सरकार के निर्देशानुसार आज जनपद स्तर पर एक दिवसीय इन्वेस्टर्स समिट का आयोजन उपायुक्त उद्योग, जिला उद्योग प्रोफेसर एवं उद्यमिता विकास केंद्र क्षेत्रीय प्रबंधक यू० पी० सीडा गोरखपुर एवं उत्तर प्रदेश इंडस्ट्रीज एसोसिएशन उद्यमी संगठन, व्यापारी संगठन, उद्यमीगण, व्यापारीगण के सहयोग से जान्हवी स्पीनर्स औद्योगिक क्षेत्र खलीलाबाद में आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम में उद्योग स्थापना, निवेश व रोजगार को बढ़ावा दिए जाने से संबंधित विभिन्न विभागों तथा उद्योग विभाग, पर्यटन, हैंडलूम एवं टेक्सटाइल, कृषि विभाग, उद्यान विभाग एवं खाद्य प्रसंस्करण विभाग, श्रम विभाग, खादी ग्रामोद्योग बोर्ड, आई०टी०आई०, वाणिज्य कर विभाग, खादी ग्रामोद्योग आयोग तथा अन्य जनपद स्तरीय विभाग निवेशकों माननीय विशिष्ट अतिथियों द्वारा प्रशस्ति पत्र दिया गया। इन्वेस्टर्स समिट कार्यक्रम का शुभारंभ मुख्य अतिथि एवं विशिष्ट अतिथि द्वारा दीप प्रज्वलन जान्हवी स्पीनर्स औद्योगिक क्षेत्र प्राली में किया गया। मुख्य अतिथि माननीय सांसद प्रवीण निषाद द्वारा इन्वेस्टर्स समिट को संबोधित करते हुए आए हुए सभी निवेशकों का अवगत कराया कि प्रदेश में निवेश का एक अच्छा माहौल बना है। इसी क्रम में जनपद में भी निवेश की असीम संभावनाएं हैं। उन्होंने सभी भावी निवेशकों को जनपद में निवेश करने हेतु प्रोत्साहित किया गया। उन्होंने जनपद santkabirnagar के औद्योगिक संगठनों, व्यापारी संगठनों, उद्यमीगण, व्यापारीगण द्वारा इन्वेस्टर समिट में उपस्थित समस्त विशिष्ट अतिथियों एवं सभी आगंतुकों का धन्यवाद आभार व्यक्त किया। विशिष्ट अतिथि माननीय विधायक सदर अंकुर राज तिवारी द्वारा इन्वेस्टर समिट के शुभ अवसर पर उपस्थित उद्यमियों एवं बैंकर्स को संबोधित करते हुए कहा कि आज जनपद ही नहीं पूरे देश एवं प्रदेश में इन्वेस्टर समिट की चर्चा हो रही है, जो माननीय प्रधान प्रधानमंत्री एवं माननीय मुख्यमंत्री जी सकारात्मक सोच की देन है। उन्होंने कहा कि 10 वर्ष पहले लोग उत्तर प्रदेश में व्यवसाय नहीं करना चाहते, परंतु आज उत्तर प्रदेश के माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी की देन है कि आज पूरे अन्य राज्यों के उद्यमी व्यवसायिक आकार उत्तर प्रदेश में व्यवसाय करना चाहते हैं। माननीय विधायक जी ने कहा कि जनपद में आए हुए सभी उद्यमी बंधुओं का आश्वस्त किया है कि हम उनके व्यवसाय को आगे बढ़ाने के सदैव तत्पर रहूँगा। जनप्रतिनिधि होने के कारण हम सबको आश्वस्त करता हूँ कि आपके व्यवसाय में सड़क, बिजली, पानी, नाली आदि जो भी विकास में आवश्यक होगा उसके लिए मैं सदैव सहयोग करता रहूँगा। उन्होंने कहा कि जनपद के रहने वाले जो भी बड़े निवेशकों बाहर अपने व्यवसाय को संचालित कर रहे हैं, उनसे भी संपर्क करके जनपद में निवेश करने हेतु प्रोत्साहित किया जाएगा तथा जनपद के युवाओं को अधिक से अधिक रोजगार हासिल हो सके।
जिलाधिकारी प्रेम रंजन सिंह ने ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में आए हुए सभी इन्वेस्टर समिट के उद्यमियों को आश्वस्त किया कि जनपद में कोई भी उद्यमी निवेश करना चाहता है तो प्रशासन द्वारा उसका पूर्ण सहयोग किया जाएगा। अपर जिलाधिकारी मनोज कुमार सिंह द्वारा निवेशकों को आश्वस्त किया कि जनपद में निवेश का वातावरण सृजित है। समस्त विभागों द्वारा निवेशकों को दी जाने वाली सुविधाएँ जो आज के इस कार्यक्रम में संबंधित विभागों द्वारा बताई गई हैं, उसका लाभ सभी निवेशकों को प्राप्त हो ताकि जनपद में अधिक से अधिक निवेश एवं रोजगार का सृजन हो सके तथा जनपद संत कबीर नगर को औद्योगिक विकास करने में प्रशासन की ओर से पूर्ण सहयोग किया जाएगा। मुख्य विकास अधिकारी संत कुमार द्वारा नए उद्यमियों के साथ साथ वर्तमान निवेशकों को आश्वस्त किया गया कि फायर, प्रदूषण, विद्युत सुरक्षा, श्रम विभाग इत्यादि विभागों की एनओसी समय से नहीं मिल पाती थी, परंतु अब निवेश मित्र पोर्टल के माध्यम से ऑनलाइन एनओसी आसानी से व सामान्य अंतर्गत मिल सकेगी। आज के इन्वेस्टर समिट में उपायुक्त उद्योग राजकुमार शर्मा ने बताया कि प्रदेश सरकार ने उद्यमियों को मिलने वाली सुविधाओं को सरल व सुगम बनाया है। लाभ प्राप्त करने की प्रक्रिया को भी आसान किया है। आज प्रत्येक उद्यमी कहीं भी बैठकर निवेश मित्र व उद्यम सारथी जैसे पोर्टल पर सरकार की नीतियों को देख सकता है। इसके लिए उसे विभागों के चक्कर लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जनपद संत कबीर नगर में आज इन्वेस्टर समिट में कुल तिरपन निवेशकों द्वारा 1502 करोड़ का इंटेंट फाइल भरकर निवेश हेतु प्रस्ताव दिया गया है। विस्तृत जानकारी के लिए उद्यमी निवेशकों जिला उद्योग प्रोत्साहन तथा उद्यमिता विकास केंद्र santkabirnagar से संपर्क कर सकते हैं। आज के इस कार्यक्रम में उपस्थित विकास केजरीवाल के द्वारा जनपद में पाँच सौ रुपये करोड़ का टूरिज्म के क्षेत्र में किए जा रहे निवेश को सराहनीय कदम बताया जा रहा है। आश्वस्त भी किया गया है कि उनके निवेश से जनपद का विकास होगा। साथ ही सभी संबंधित विभागों से नीतियों के अंतर्गत समस्त सुविधाएँ उपलब्ध कराई जाएँगी। क्षेत्रीय प्रबंधक यू०पी० सीडा गोरखपुर के द्वारा उद्यमियों को यह विश्वास दिलाया गया कि उद्योग स्थापित करने हेतु लैंड बैंक की व्यवस्था यथाशीघ्र की जाएगी। इन्वेस्टर समिट कार्यक्रम का संचालन अध्यक्ष उत्तर प्रदेश इंड ईसो इंडस्ट्रियल एरिया अरविंद पाठक तथा कार्यक्रम की अध्यक्षता वरिष्ठ व्यवसायिक विनोद कुमार रुंगटा द्वारा किया गया। इस अवसर पर पूर्व अध्यक्ष नगर पालिका श्याम सुंदर वर्मा, जिला आबकारी अधिकारी आरजी तिवारी, सहायक आयुक्त खाद्य सुरक्षा एवं औषधि प्रशासन जेपी तिवारी, जिला कृषि अधिकारी पीसी विश्वकर्मा, उपायुक्त वाणिज्य कर गुलाम रब्बानी, एआईजी स्टाम्प जिला उद्यान अधिकारी संतोष दुबे, सहायक आयुक्त उद्योग खुशबू सिंह, सूचना अधिकारी सुरेश कुमार सरोज सहित विभिन्न बैंकों के बैंकर, सम्मानित उद्यमी आदि उपस्थित रहे। indiaexpress से सुप्रिया श्रीवास्तव की एक रिपोर्ट।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारे चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.